देखिए, इस वक्त इंदौर में लगातार जो है कोरोना का संक्रमण बढ़ते जा रहा है, क्योंकि कल जो मरीज़ों की रिपोर्ट आई है उसमें 136 मरीज़ पॉजिटिव पाए गए हैं। काफ़ी बड़ा एक फिगर है ये पॉजिटिव मरीज़ों का, क्योंकि लगातार यहाँ पे इंदौर में मरीज़ों की संख्या बढ़ती जा रही है, लगातार लोग एक दूसरे से संक्रमित होते जा रहे हैं। बड़ी बात यह है कि एक ही घर में आ, कम से कम 15 से 18 मरीज़ मिलना एक बड़ी बात है, क्योंकि एक जो परिवार होता है उसके अंदर एक व्यक्ति संक्रमित होता है तो सभी व्यक्ति उसमें संक्रमित होते हैं। तो ये देखा गया है कि लगातार जो है कोरोना का कोरोना का संक्रमण जो है वो बढ़ते जा रहा है, क्योंकि इंदौर में जिला प्रशासन, नगर निगम और पुलिस प्रशासन काफ़ी यहाँ पे मुस्तैद है। काफ़ी यहाँ पे उन्होंने अलग अलग जो लोगों को नियम कायदे कानून भी यहाँ पे बताए हैं कि किस प्रकार से आपको अपना बचाव करना है। लेकिन उसके बाद भी जो संक्रमण है लगातार बढ़ता जा रहा है। ये काफ़ी चिंता का विषय है, क्योंकि लोग अवेयर नहीं हैं, लोग समझ नहीं पा रहे हैं कि ये जो संक्रमण है ये जब लगता है तो व्यक्ति को पता भी नहीं पड़ता है और उसके ज़रिए जो है पूरा परिवार में और पूरे समाज में और जो पूरी आसपास के जो लोग रहते हैं, जो कॉलोनी होती है, उसमें भी ये संक्रमण लगातार फैलता है। तो ये इंदौर में काफ़ी चिंता का विषय है कि 136 मरीज़ एक बार लगातार यहाँ पे मिलना, क्योंकि इसके पहले भी जो मरीज़ मिले थे, चौरानवे मरीज़ आए थे उसके पहले उसके पहले इक्यानवे जो थे मरीज़ यहाँ पे मिले थे। और लगातार जो है कोरोना का संक्रमण यहाँ बढ़ते जा रहा है, मरीज़ काफ़ी ज़्यादा मात्रा में यहाँ पे मिलते जा रहे हैं। अभी फ़िलहाल अगर हम बात करें कोरोना पॉजिटिव मरीज़ों की, जो जिन जिनका उपचार चल रहा है, तो वो बारह सौ पैंसठ ऐसे मरीज़ हैं जिनका उपचार यहाँ पे इंदौर में अलग अलग अस्पतालों में यहाँ चल रहा है। और आ, मौत की बात करें तो मौत का आंकड़ा भी काफ़ी बढ़ा हुआ है। आ, जो प्रशासन की माने तो प्रशासन ने जो कहा है कि ये दो जो मौतें अभी हो रही है वो पुरानी है, करीबन अप्रैल के आसपास के महीने की ये बता रहे हैं जो मृत्यु कोरोना संक्रमण से हुई है। 280 मौत अभी तक यहाँ इंदौर में हो चुकी है और ये पुरानी मौतें हैं। अभी नए जो पेशेंट है, जो नए फ़िलहाल में पेशेंट मिले हैं, उनमें किसी प्रकार की मृत्यु नहीं है, ये ये पुरानी जो है मौत यहाँ पे बताई जा रही है। तो ये जो संक्रमण है ये लगातार बढ़ते जा रहा है। फ़िलहाल स्थिति जो है प्रशासन के कंट्रोल में तो है, लेकिन अभी स्थिति काफ़ी ख़राब है। स्थिति इसलिए ख़राब है कि लोग जो है संक्रमण को समझ नहीं पा रहे हैं, कोरोना को समझ नहीं पा रहे हैं, किसी प्रकार का पालन नहीं कर रहे हैं, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं कर रहे हैं, मास्क नहीं लगा रहे हैं, घर से निकलते समय अपने आप को आ, मास्क लगा के और अपने आप को संभालना है, सैनिटाइज भी रखना है। तो बहुत सारी चीज़ें लोगों को समझना होगी, क्योंकि आने वाला समय अगर इसी प्रकार से मरीज़ बढ़ेंगे तो कहीं ना कहीं इंदौर ऐसा ऐसी स्थिति में पहुंचेगा कि लॉकडाउन लगने की स्थिति में इंदौर फ़िलहाल पहुंचने की कंडीशन में हो जाएगा अगर लगातार ये मरीज़ इसी प्रकार से संख्या अगर बढ़ती है तो। कुल पॉजिटिव मरीज़ों की संख्या की हम बात करें तो 5632 कुल पॉजिटिव मरीज़ हैं अभी तक इंदौर में, और जिनका उपचार हो चुका है वो लोग करीबन चार हज़ार सत्तासी ऐसे मरीज़ हैं जो स्वस्थ होके और कोरोना से जंग जीत के अपने घर पहुंच चुके हैं। तो हम भी आपसे यही कहेंगे, MP news भी आपसे यही दरख्वास्त करेगा कि जो जो परिवार है आपका, उसका भी परिवार का ध्यान रखना है, आपको अपना ध्यान रखना है, परिवार का ध्यान रखना है, शहर का ध्यान रखना है, लोगों का ध्यान रखना है, और जो जो गाइडलाइन है प्रशासन की उसको पूरा फॉलो करना है, तभी हम इस संक्रमण से यहाँ पे बचते नज़र आएंगे।